अब आपको samosa बनाने के लिए घंटों मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आज हम सिर्फ पंद्रह मिनट में वो भी एक मज़ेदार ट्विस्ट के साथ बनाएंगे potato roll samosa. Super crispy और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सबसे पहले हम डो बनाएंगे, तो उसके लिए एक कप मैदा, आधी चम्मच नमक, आधी चम्मच अजवाइन को ऐसे क्रश करके ऐड करेंगे और डेढ़ चम्मच तेल ऐड करेंगे। और अब इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है। अभी हम पानी नहीं ऐड करेंगे, बिना पानी ऐड किए हमें तब तक इसको मिक्स करना है जब तक कि ये ऐसे शेप ना होल्ड करे, तभी samosa बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। अब थोड़ा थोड़ा करके वन थर्ड कप पानी ऐड करेंगे और डो रेडी कर लेंगे। डो को ना तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रखना है और ना ही बहुत ज़्यादा हार्ड। अब बस ऊपर से थोड़ा सा ऑयल स्प्रेड करेंगे ताकि डो ड्राई ना हो और इसे कवर करके एक साइड रख देंगे। अब हम फटाफट से मज़ेदार मसाला बना लेते हैं। तो उसके लिए तीन उबले हुए आलू ले लेंगे और इन्हें अच्छे से मसल लेंगे। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, तो उसके लिए एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला, नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। फिर दो चम्मच धनिया के पत्ते और दो चम्मच कॉर्नफ्लावर, मैदा या चावल का आटा जो भी आपके पास हो आप वो ऐड कर लें। और बस इन्हें अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। कॉर्नफ्लावर, चावल का आटा और मैदा, ये सारी चीज़ें बाइंडिंग का काम करती है, तो आपके पास जो भी हो वो आप ऐड ज़रूर से कीजिएगा। और फिर ऐसे छोटे छोटे बॉल्स बना के रेडी कर लेंगे। और अब एक चम्मच मैदा में तीन चार चम्मच पानी ऐड करके अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे हम रोल को स्टिक करने के लिए यूज़ करेंगे। अब हम थोड़ा सा डो लेंगे और इसे एकदम पतला बेल लेंगे। और samosa खाने का मज़ा तो जलेबी के बिना अधूरा है, तो इसलिए अगर आपको बिना ज़्यादा मेहनत के सिर्फ पाँच मिनट में सुपर क्रिस्पी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी जलेबी बनाना हो तो recipe link comment section, description box और वीडियो के लास्ट में स्क्रीन पे मिल जाएगी, तो आप ज़रूर से चेक करें और मज़ेदार samosa जलेबी एंजॉय करें। और अब साइड्स को थोड़ा सा काट के हटा देंगे। फिर जो हमने आलू का बॉल बनाया था उसे रख के ऐसे लंबा कट कर लेंगे और हल्के हाथ से एकदम आराम से इसको ऐसे रोल करेंगे। फिर इसमें जो हमने मैदा का मिक्सचर बनाया था वो लगा के इसे अच्छे से चिपका देंगे ताकि इसके अंदर ऑयल ना जाए। और बस ऐसे ही बाकी के रोल भी बना के रेडी कर लेंगे। अब बस इसे मीडियम गरम तेल में फ्राई कर लेंगे। बस एक खास बात का ध्यान रखिएगा कि फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है और गोल्डन ब्राउन और क्रिस्प होने तक इन्हें फ्राई करना है। और हाई फ्लेम पे फ्राई मत कीजिएगा, नहीं तो ये अंदर तक अच्छे से पक नहीं पाएगा। और अगर आपको कैमरे के पीछे क्या हो रहा है ये जानना हो और मुझसे ढेर सारी बातें करनी हो तो Facebook और Instagram पे आप मुझे ज़रूर से फॉलो करें। लिंक आपको कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अब बस मज़ेदार गर्मा गर्म samosa एंजॉय करें। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर से करें और बेल बटन भी ज़रूर दबाएं ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो।